नमस्कार साथियों, मेरे YouTube channel which is RPSC exams with M K sir. आज हम रीट लेवल टू साइंस के लिए कुछ वन लाइनर कॉन्सेप्ट लेके आए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और लेवल टू में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के मिक्स हैं ये और सभी पे क्वेश्चन बनते हैं। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट, पानी के अंदर जो बुलबुला होता है, बुलबुला किस तरह के लेंस की तरह कार्य करता है? तो पानी के अंदर जो बुलबुला बनता है वो अपसारी लेंस की तरह कार्य करता है, अवतल लेंस की तरह कार्य करता है। सेकंड है, किस तापमापी पर सेंटीग्रेड तथा फारेनहाइट का पाठ्यांक समान होता है? तो सेंटीग्रेड और फारेनहाइट का पाठ्यांक जो है वो 40 डिग्री पे समान होता है। नेक्स्ट लेते हैं, सफेद सोना वाइट गोल्ड कहा जाता है प्लेटिनम को। नेक्स्ट, चूहा विष जिंक फास्फाइड होता है क्योंकि रोडेंशिया वर्ग के जो एनिमल है उनको मारने के लिए काम में लिया जाता है, रेट किलर होता है, ये है जिंक फास्फाइड। नेक्स्ट, शहद का मुख्य घटक होता है फ्रक्टोज। ये एक तरह से कार्बोहाइड्रेट का प्रकार है जो शहद में काफ़ी मात्रा में मिलता है। नेक्स्ट लेते हैं, एथलीट फुट नामक बीमारी होती है कवक से, रिंग वॉर्म से एथलीट फुट नामक बीमारी होती है। लंबे समय तक उपवास रखने से यानी कुछ भी नहीं खाने से ऑर्गन जो इफेक्टेड होता है वह है गुर्दा या किडनी। रक्त स्राव के समय थक्का बनाने में सहायक कौन सा एंजाइम होता है? वो प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रोनोजन जो है वो मुख्य एंजाइम है जो थक्का बनाने में काम में आते हैं। नेक्स्ट है, दमदम ज्वर कहा जाता है। दमदम ज्वर जो है वो काला जार को कहा जाता है। प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर अपरिवर्तित रहता है, यानी कि कांस्टेंट क्या रहता है, चेंज नहीं होता है, वो है उसकी आवृत्ति। तो उसकी आवृत्ति जो है वो परिवर्तित नहीं होती है। नेक्स्ट है, वातानुकूल एसी नियंत्रित करता है। क्या करता है? वो वातावरण की आर्द्रता और तापमान जो है वो दोनों को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट लेते हैं, हृदय की धड़कन नियंत्रित करता है। तो कौन सा जो मिनरल है वो हृदय की धड़कन को कंट्रोल या नियंत्रित करता है? वो है पोटेशियम। तो पोटेशियम जो है वो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट है, रक्त का पीएच मान होता है 7.5 से 7.45, सॉरी 7.35 से 7.45 के बीच जो है वो रक्त का पीएच होता है। नेक्स्ट लेते हैं, अल्कोहल के किण्वन में प्रयुक्त होता है। तो अल्कोहल के किण्वन में यीस्ट जो होता है वो प्रयुक्त होता है। जब ग्लूकोज या ग्रेप शुगर जिसको बोलते हैं, उस ग्रेप शुगर के अंदर यीस्ट को डालते हैं तो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन होता है और यही अल्कोहलिक फर्मेंटेशन से जो है वो अल्कोहल का निर्माण होता है। तो उसमें जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज में लिया जाता है वो है यीस्ट। नेक्स्ट है कद्दू का आटा कहलाता है फैगोपाइम। ये बायोडाइवर्सिटी के अंदर पूछा जा सकता है फैगोपाइम। नेक्स्ट लेते हैं, मदिरा के अतिशय सेवन से कौन सा अंग प्रभावित होता है, यानी कि अल्कोहल बहुत ज़्यादा ड्रिंक करने से कौन सा अंग डिफेक्टेड होता है, वो है लीवर पे इफेक्ट करता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो है वो लीवर इस अल्कोहल को कंज्यूम करता है। नेक्स्ट लेते हैं, क्लिंकर थियरी संबंधित है, एजिंग जो होती है उससे संबंधित है ये क्लिंकर थियरी। नेक्स्ट लेते हैं विटामिन ए। विटामिन ए संचित रहता है, विटामिन ए किसमें संचित रहता है? विटामिन ए लीवर में संचित रहता है, लीवर में संचित रहता है। निमोनिया से प्रभावित अंग, यानी निमोनिया में अंग कौन सा प्रभावित होता है, तो निमोनिया में फेफड़े या लंग्स प्रभावित होते हैं। नेक्स्ट, एक कार्बन डेटिंग समतुल्य होता है, यानी कि कार्बन जो सॉरी क्रेडिट जो होता है वो किसके समतुल्य होता है, वो 1000 किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड के से समतुल्य होता है carbon credit. Next is 2000 degree centigrade से अधिक जो तापमान होता है उसको मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, वो है पायरोमीटर। तो पायरोमीटर जो है वो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा जो टेम्परेचर होता है उसको मापने के लिए यूज में लिया जाता है। आयोडीन जो नेचुरली मिलता है, ये नेचुरली आयोडीन जो है लेमिनेरिया नामक शैवाल से मिलता है, जो समुद्री शैवाल है वहाँ से ये आयोडीन मिलता है। नेक्स्ट लेते हैं, खून में रक्त का थक्का पता करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है कि ब्लड में जो है वो क्लॉट है कि नहीं है, तो ये पता करने के लिए सोडियम 24 जो है वो यूज में लिया जाता है। सोडियम 24 से जो है वो पता चल जाता है कि रक्त में थक्का है कि नहीं। नेक्स्ट है, पित्त का निर्माण होता है, बाइल का निर्माण होता है जो सामान्य रूप से वसा के पायसीकरण या फैट के इमल्सिफिकेशन के लिए यूज में लिया जाता है, तो ये निर्माण होता है यकृत में। ठीक है, नेक्स्ट लेते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण प्राप्त होता है, यानी पारिस्थितिकी तंत्र जो है उसमें सबसे ज़्यादा जो है वो पोषण किनको प्राप्त होता है, हाईएस्ट लेवल या ये बोल सकते हैं सबसे लास्ट में पोषण किसको प्राप्त होता है, तो जो अपघटक होते हैं इन अपघटक को पोषण प्राप्त होता है, क्योंकि ये उत्पादक यानी प्रोडक्ट जो है प्रोड्यूसर है, कंज्यूमर है, इन दोनों की बॉडी पे ये रह के और वहाँ से फूड प्राप्त करते हैं, तो उच्चतम पोषण जिसको बोलते हैं वो अपघटक जो है उनको प्राप्त होता है, डीकम्पोजर को प्राप्त होता है। वो सामान्य रूप से परपोषी बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, वो फंजाई भी हो सकते हैं। नेक्स्ट लेते हैं, घाव भरने में विटामिन सी का उपयोग किया जाता है। तो घाव भरने के समय जो सबसे ज़्यादा विटामिन यूज में आता है वो है विटामिन सी। घ्राण संवेदना में कमी यानी सूंघने में कमी जो है वो कहलाती है एनोसीमिया। एनोसीमिया जो है वो सूंघने में कमी वो कहलाती है। मानव आंख की पुतली जिस एल्केलॉइड की वजह से फैलती है वह कहलाता है एट्रोपिन। एट्रोपिन की वजह से मानव आंख की पुतली जो है वो फैल जाती है। नेक्स्ट है, समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो होती है वो अनंत होती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो होती है वो अनंत होती है। नेक्स्ट लेते हैं, शांतिकारी रिलैक्सिंग जो मेडिसिन होती है वो है पोटेशियम ब्रोमाइड। पोटेशियम ब्रोमाइड को शांतिकारक औषधि या रिलैक्सिंग जो है वो मेडिसिन कहा जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है केमिस्ट्री के पर्पज से, स्वर्णकार द्वारा प्रयुक्त एक्वारेजिया यानी अम्ल राज जो होता है वो किस किस से बना हुआ होता है? वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड HCl और HNO3 से बना हुआ होता है। इसको अम्लराज या एक्वारेजिया बोला जाता है। नेक्स्ट लेते हैं, बारूदी सुरंगों का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो है हनी बी जो होती है उनको जनरली बारूदी सुरंगों का पता लगाने के लिए यूज में लिया जाता है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक विटामिन ए किस फल में मिलता है? तो यहाँ पे सर्वाधिक विटामिन ए के लिए फल पूछा है, फ्रूट पूछा है, न कि कोई भी वेजिटेशन पूछा है, वनस्पति पूछी। तो सर्वाधिक विटामिन ए जो है वो आम में मिलता है। अगर ये फल नहीं कहा जाए तो सबसे ज़्यादा विटामिन ए गाजर या कैरोट में मिलता है। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन प्राप्त होती है शैवालों से, क्योंकि सबसे ज़्यादा शैवाल जो है वो फोटोसिंथेसिस करेंगे, फोटोसिंथेसिस करेंगे जिससे ऑक्सीजन रिलीज करेंगे, तो सबसे ज़्यादा जो है वो शैवाल से ऑक्सीजन प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, ग्रीन मफलर संबंधित है। ग्रीन मफलर किससे संबंधित है? ये ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। ग्रीन मफलर जो है वो ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। नेक्स्ट है, गासामिर रेशम जो है वो प्राप्त किया जाता है, वो मकड़ी से प्राप्त किया जाता है। गासामिर रेशम जो है वो मकड़ी से प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, मानसिक विकलांगता हेतु राष्ट्रीय संस्था जो है स्थित है वह है हैदराबाद में। नेक्स्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है ये फिजिक्स के पार्ट से, टीवी रिमोट कार्य करता है अवरक्त तरंगों द्वारा। इंफ्रारेड जो रेज है उनके द्वारा टीवी जो का रिमोट है वो कार्य करता है। नेक्स्ट है बोलोमीटर। बोलोमीटर जो है वो उष्मीय विकिरणों को नापने के लिए काम में लिया जाता है। ये भी फिजिक्स का पोर्शन है रीट के पर्पज से। नेक्स्ट है, लोहे को जंग रहित बनाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है क्रोमियम। क्रोमियम का उपयोग किया जाता है जिससे लोहे पे जंग नहीं लगती है। नेक्स्ट, नोबेल का तेल कहलाता है ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन जो है वो नोबेल का तेल कहलाता है। नेक्स्ट, दंत चिकित्सक द्वारा प्रयुक्त दर्पण, बहुत इंपॉर्टेंट है, अवतल दर्पण जो है वो दंत चिकित्सक द्वारा प्रयुक्त किया जाता है। मिकास तकनीक है, बाईपास सर्जरी की तकनीक को मिकास बोला जाता है। पोलियो वायरस मानव शरीर में प्रवेश करता है। ये जो दूषित फ्रूट है या भोजन है या जल है, वहाँ से पोलियो वायरस मानव शरीर में प्रवेश करता है। तो ये आज के थे टोटल 47 वन लीनियर कॉन्सेप्ट जो रीट के पर्पज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वीडियो में मैं नेक्स्ट 50 जो है वन लीनियर कॉन्सेप्ट आपके लिए उपलब्ध करवाऊंगा। Thank you for watching my video. अगर ये आपको अच्छा लगे वीडियो, यूजफुल लगे और रीट के लिए इंपॉर्टेंट लगे तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को शेयर कीजिए, क्योंकि मेरा टारगेट ये होगा कि रीट लेवल टू साइंस के जो क्वेश्चंस आएंगे 15 और कुछ नए क्वेश्चन और ऐड किए हैं, जैव विविधता, कचरा प्रबंधन, तो ये सारे के सारे टॉपिक और उनके वन लीनियर कॉन्सेप्ट के साथ में मैं यहाँ आपको उपलब्ध करवाऊंगा। So thank you for watching my video.